स्वागत है आपका माई डिश्रिल प्लाट्फॉर्म पर और मैं आपके साथ उताली है उर्फी जावेद आज किसी के पहचान की मौतास नहीं है सोचल मीडिया पर उनके लाखो पॉलोवर है अपने ड्रेसिंग सेंस की वज़े से चर्चा में रहने वाली उर्फी ना सिर्फ बोल्ट और बिंदाज है बलकि अपने हिसाफ से जिन्दगी जूरे है उर्फी आज भले ही पॉपिलर है लेकिन अपनी पहचान बनाने के लोगों ने काफी मुश्किले भरे हालातर का सामना भी करा है उर्फी ने अपनी जिन्दगी के बारे में एक चोकाने वाला खुलासा किया है जिन्दगी से तंग आज चुकी थी उर्फी जावेद आपको बता दे कि उर्फी जावेद ने स्पॉर्ट बॉई को दिये एक इंटर्व्यू में अपनी जिन्दगी के बारे में कई खुलासे की अक्टिस ने बताया कि एक ऐसा भी समय था जब वो पार्क में सुचाया करती थी क्योंकि मेरे पास यानि उनके पास घर तक नहीं था कुछ दिन में फ्रेंट्स के घर पर भी सोई रही है वो उर्फी ने बताया इतना ही नहीं सर्दियों के दिनों में मैं बिना रजाई के फर्ष परतोती थी आज मेरे पास सब कुछ है च्रगल के दौरान कई बार ऐसा हुआ कि मैंने खुद को खतम करने के बिवारे में सोचा था आगे उर्फी ने बताया कि उर्फी अपने संगर्श के दौरान दिप्रेशन का शिकार हो गई थी और कहा कि जब आपके पास पैसा नहीं होते हैं तो सुसाइट करने का खयाल आता है लेकिन मैं इस हलाज से निकल कर आगे आई हूँ और जीने के विश्वास करती हूँ उर्फी ने बताया आज जब बीते दिनों को याद करती हूँ तो खुद को ब्लेस मानती हूँ मैंने हलाज को आगे खुटने नहीं देखे इसके लिए खुद पर फक्र महसूँ करती हूँ उर्फी चाविद ने किया बड़ा खुलासा उर्फी की माने तो लोगों ने उन्हें काफी नीचा दिखाने की कोशिश की हैं उनके बारे में गंदी-गंदी बाते कहीं हैं और उन्हें गरीब बताते हुए उनका मनोबल तोड़ा है कि तू हमेशा साइड रोल ही करती रह जाएगी उर्फी ने बताया कि जब-जब किसी ने मुझे नीचे गिराने की कोशिश की तो उस चीज ने मुझे और मज़ूत बनाया उर्फी को उनके ड्रेस की वज़े से ट्रोल किया जाता है लेकिन अक्रस इन बातों से बेपरवा अपनी ही जुन में एक और धमागेदार ड्रेस में अफ्तारिक हो जाती है आपको बता रहे कि उर्फी जावेद अपना दम पर एंटेसेर्मेंट की दुनिया का फेमस ना बन बन जोती है वहीं अपने आउट्पिट की वज़या से सुर्खियों में रहने वाली उर्फी जावेद को एक उफलब्दी हासिल होई है मेडिया रिपोर्ट के मुताबेक हाल ही में एशिया में सबसे जादा सच किये जाने वाले टेस में से उर्फी जावेद शावेद है इतनके साथ वीज़यो में पर थी आपको हमारी ये वीज़यो कैसे लगज़े हमें कामेट के जबी बताएगा नमस्कार